नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। फरवरी के लास्ट वीक में या कहें कि फरवरी के लास्ट जो पाँच छः दिन थे उसमें हमने काफ़ी चीज़ें देखने को मिली हैं और वहाँ पे ऐसी ऐसी भी चीज़ें, ऐसे सर्कुलर देखने को मिली हैं जो हमें उम्मीद नहीं थी। उसमें ऐसे शब्दों का भी प्रयोग किया गया है जो कि हमने कभी आज तक उस सर्कुलर में ऐसे एसोसिएशन या यूनियन के किसी सर्कुलर में भी नहीं देखा था। फरवरी के इन कुछ आखिरी दिनों में जो है एक एसोसिएशन ने जो है कि प्रधानमंत्री मोदी जी को भी चिट्ठी लिखी है 5 डेज वीक banking के लिए और कुछ डिस्प्यूट्स की भी खबरें आई हैं। तो देखते हैं दोस्तों फरवरी के लास्ट कुछ दिनों में क्या-क्या हुआ। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों सबसे पहले शुरुआत होती है कृष्ण कुमार जी के एक ट्वीट से, जिसमें वो बताते हैं कि UFBU ने एक वर्चुअल मीटिंग किया था कि, कि क्या किया जाए जो bipartite और जो joint note है उस पर अब आगे क्या किया जाना चाहिए। उसमें उन्होंने बताया था कि तीन ऑफिसर एसोसिएशन और एक वर्कमैन यूनियन जो है वो 5 डेज वीक banking के बिना जो है joint note साइन नहीं करना चाहते हैं। और यहीं से एक dispute की शुरुआत होती है कि यहाँ पे हम लोगों को पता चलता है कि कुछ एसोसिएशन और जो यूनियन है वो 5 डेज वीक banking के बिना ही bipartite settlement को साइन करना चाहते हैं। तो एक ये बहुत ही जो है दुख भरी खबर, एक सैड news जो है आती है कि क्या हमारे यूनियन एसोसिएशन और जो UFBU के जो घटक दल हैं, जो मेंबर्स हैं, उसमें आपस में ही फूट हो गया है या आपस में ही वो लोग डिवाइड हो चुके हैं कि 5 डेज वीक banking के बिना ही joint note साइन करना है या नहीं करना है। इसमें काफ़ी कुछ देखने को मिलता है फरवरी के कुछ लास्ट के दिनों में। तो दोस्तों जहां अभी तक सभी लोग ये बोल रहे थे, सारे UFBU के जो मेंबर्स थे ये बोल रहे थे कि बिना 5 डेज वीक banking के हम लोग joint note साइन नहीं करने जा रहे हैं और उसके बिना कुछ भी आगे हम आगे नहीं बढ़ेगा, इसलिए आगे मीटिंग्स भी नहीं हो रही हैं और कुछ भी चीज़ें नहीं हो रही हैं, क्योंकि जब तक गवर्नमेंट इसको अनाउंस नहीं करेगा हम joint note पे साइन नहीं करेंगे। पर यहाँ पे जो एक वर्चुअल मीटिंग UFBU के मेंबर्स की होती है वहाँ पे सब कुछ साफ-साफ हो जाता है कि यहाँ पे ऑलरेडी लोगों में dispute है और ये लोग 5 डेज वीक banking पे भी बढ़ चुके हैं। तो ये जो यहाँ पे डिवाइड हो रहा है UFBU के मेंबर्स में 5 डेज वीक banking को लेकर, इसके लिए जो है हमारे मेंबर्स के लिए ही बहुत ही बुरी खबर है, क्योंकि एक तरफ हम लोग सारे लोग एकजुट हैं 5 डेज वीक banking के लिए, उधर जो UFBU के मेंबर्स हैं जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव वो आपस में ही डिवाइड हो चुके हैं विदाउट कंसल्टिंग मेंबर्स या विदाउट एनी सर्वे वो डिवाइड हो चुके हैं। इसी बीच 25 फरवरी को all India Punjab National Bank worker organisation ने एक जो है सर्कुलर जारी किया AIBA के लिए और वहाँ पर उन्होंने कुछ शब्दों का इस्तेमाल किया जिसे आप यहाँ देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने हेडिंग दिया हुआ है 5 days week banking और aibea का दोगलापन।
ऐसे शब्दों का यूज़ नहीं करना चाहिए था, पर इन्होंने डायरेक्ट सर्कुलर में ऐसे शब्द का यूज़ किया है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ उन्होंने आगे क्या लिखा है। उसमें लिखा है, मित्रों अभी सत्रह फरवरी को UFBU ने वित्त मंत्री जी को फाइव डेज वीक banking के बारे में पत्र लिखा। फाइव डेज वीक banking की मांग की गई। इसमें दो दिन पूर्व ही IIBA ने भारत सरकार को एंटी लेबर, एंटी किसान, एंटी पीपुल बताते हुए एक सर्कुलर जारी कर दिया, जिसमें 16 फरवरी को भारत बंद का पुरजोर समर्थन किया गया। भले ही इसका असर दिखाई नहीं दिया, अगले ही दिन भारत सरकार को फाइव डेज वीक banking करने का पत्र लिखवा दिया। इसके बाद उन्होंने लिखा है कि इस दोगली AIBA से पूछो कि पहले जूता मारो फिर भीख मांगो, क्या ऐसा संभव है? ऐसे सेंटेंस का यूज़ तो नहीं करना चाहिए था। भोले भाले bank कामगारों को बेवकूफ़ बनाने का काम AIBA कर रही है। इस यूनियन ने आज तक फाइव डेज वीक banking के बारे में कोई सार्वजनिक बयान नहीं दिया। हमेशा से ही कामगारों के पीठ में छुरा घोंपने का काम ये AIBA करती है। कभी Israel के विरोध में Hamas को पैसे भेजती है, कभी देशद्रोह का मुकदमा झेल रहे kanhaiya kumar को अपने अधिवेशन में चीफ गेस्ट बनाती है, कभी आतंकवादी अफजल गुरु को फांसी का विरोध कर अपना असली चेहरा उजागर करती है। ऐसा लगता है कि AIBA bank कामगारों के संगठन न होकर देशद्रोहियों को समर्थन और कामगारों से प्राप्त चंदे से ही काफ़ी राशि देश विरोधी गैंगों को देती है। AIBA से सारे पदाधिकारी सेवानिवृत्त हैं, उन्हें फाइव डेज वीक banking से कोई मतलब नहीं है। bank कामगारों से निवेदन है कि इस दोगली और बहरूपिया AIBA से सावधान रहें। वैसे दोस्तों, इन शब्दों को देख के, इन सेंटेंस को देख के, वाक्यों को देख के तो मुझे ये असली नहीं लगता है कि ये असली सर्कुलर है, हो भी सकता है, इसका कंफर्मेशन पता नहीं सही है कि नहीं है, लेकिन इस तरह के शब्द और इस तरह के सेंटेंस यूज़ नहीं करना चाहिए। और यहाँ पे जो है मैं इसको पढ़ के इसलिए आपको बताना चाहता हूँ कि कितना ज़्यादा dispute देख के लग रहा है इन इस सर्कुलर को कि आपस में बहुत ज़्यादा dispute हो चुका है लग रहा है इन लोगों के बीच में। फिर इसके बाद all India Punjab national bank officer federation ने एक जो है लेटर जो है श्री प्रधानमंत्री मोदी जी को भी लिखा है, जहाँ पे कि उन्होंने बताया है कि बैंकर्स किस तरह से जो है इतनी मेहनत कर रहे हैं और इतने आपके जो स्कीम्स को है सफल बनाए हैं और आपके जो डिजिटल इंडिया का जो प्रोग्राम है उसको भी सक्सेसफुल बनाते हुए आज 90 परसेंट का ट्रांजैक्शन जो है वो डिजिटल होने लगा है। और इसको देखते हुए उन्होंने बोला है कि हम बैंकर्स को भी फाइव डेज वीक banking दिया जाना चाहिए, जैसे कि आरबीआई और कई संस्था से भी उन सब जगहों पे भी फाइव डेज वीक banking चल रहा है। तो एक उन्होंने एक अच्छा काम किया है कि प्रधानमंत्री मोदी जी को भी एक लेटर लिखा हुआ है। हालांकि इसका कितना असर होता है वो आने वाले कुछ दिनों में ही पता चल जाएगा। लेकिन पहले जो है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी को जो है लेटर लिखा गया, अब जो है Narendra Modi जी को लेटर लिखा गया।
इसमें एक चीज़ ये देखने को लग रहा है कि ये जो लेटर जो है UFBU की तरफ से लिखा जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे अब अलग अलग एसोसिएशन और यूनियन जो हैं आपस में ही लेटर्स और सर्कुलर एक दूसरे के खिलाफ और गवर्नमेंट को भी लिख रही हैं फाइव डेज वीक बैंकिंग को लेके। तो यहाँ पे एक वीकनेस जो है हमारी UFBU की या हमारे जो संगठन की यूनिटी जो है वो कहीं ना कहीं जो है वीक होती दिख रही है। हालांकि इधर कुछ लोग ये भी डिमांड कर रहे हैं कि हमें strike पे जाना चाहिए, लेकिन strike पे नहीं जा सकते क्योंकि इन्होंने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे जो है साइन कर चुके हैं और उसकी वैलिडिटी जो है छः महीने की वैलिडिटी है। तो यहाँ पे वो strike पे भी नहीं जा सकते जब तक वो छः महीने पूरे नहीं होते हैं, और जब तक वो छः महीने पूरे होंगे तब तक इलेक्शन भी कंप्लीट हो जाएगा। और गवर्नमेंट का जो मूड है वो शायद इलेक्शंस के बाद ही इन सब चीज़ों पे ध्यान देगा, क्योंकि जल्दी ही जो है इलेक्शन कमीशन जो है आचार संहिता लागू कर देगा और गवर्नमेंट कोई भी जो है अनाउंसमेंट नहीं कर पाएगी। और इधर बीच ये सब चीज़ें जो dispute की दिखाई दे रही हैं, जिससे कि हमको लग रहा है कि हमारी फाइव डेज वीक बैंकिंग जो है वो वीक हो सकती है जो डिमांड है, क्योंकि हमारे UFBU में ही आपस में ही dispute होता दिख रहा है। उधर दैनिक जागरण ने अपने 26 फरवरी के आर्टिकल में जो है कि ऑनलाइन जो उन्होंने पब्लिश किया हुआ आर्टिकल, उसमें उन्होंने लिखा हुआ है कि bank employees may get five days of working and salary hike in 2024। उन्होंने पर्टिकुलर इस हेडिंग में तो ये नहीं लिखा है कब, लेकिन 2024 लिखा हुआ है। तो जहां एक तरफ वीकनेस दिख रही वहीं एक तरफ जो है न्यूज़पेपर वाले कुछ होप दे रहे हैं। तो दोस्तों देखते हैं कि इसमें क्या हो सकता है, अभी आने वाले दिनों में कुछ पता चल जाएगा कि क्या चांसेस हैं क्या चांसेस नहीं हैं। वैसे मैंने एक पिछला वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको कुछ चीज़ें से रिलेटेड बताया था, आप वो देख सकते हैं वो वीडियो और वो समझ सकते हैं कि क्या 2024 में ही सेटलमेंट फाइनल हो जाएगा या 2025 में होगा। तो वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस चैनल को ज़रूर शेयर लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों।